नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी मेरे प्यारे दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। देखिए, आज आप लोगों का प्रिज्म पिरामिड तथा शंकु का जो चैप्टर है, इसका ये पार्ट फोर है और आज से आपका ये भी चैप्टर फाइनल हो जाएगा। तो कल से हम अगले चैप्टर की ओर बढ़ जाएँगे। इससे पहले जो भी आज के बचे हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनकी ओर बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके अपने सभी दोस्तों के पास में वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिससे आपके सभी दोस्त भी वीडियो को देख सकें और अच्छे से पढ़ सकें। देखिए, आपका एग्ज़ाम भी बहुत ही नज़दीक आ गया है, तो आप लोग अपनी तैयारी को और बेहतरीन बना लीजिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के और आज के पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। देखिएगा, आज का जो आपका पहला क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2005 में भी ये प्रश्न पूछा जा चुका है। देखिए प्रश्न क्या है, एक शंकु तथा बेलन के आधारीय तथा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल समान है। क्या है? बेलन के आधार, एक शंकु है तथा बेलन है, शंकु के आधारीय तथा वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल और बेलन के आधारीय और वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल दोनों क्या हैं, आपस में समान है। बेलन की ऊंचाई दी गई है दो मीटर, तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई क्या होगी ये हमें ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पे दो चीज़ें दी गई हैं, तो अब इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे देखिएगा। देखिए सबसे पहले बेलन व शंकु के आधार समान है, अतः क्या होगा, त्रिज्या भी समान होगा। कैसे समान होगा देखिएगा, जो शंकु होता है आपका, शंकु कुछ इस प्रकार का होता है और जो आपका बेलन होता है, बेलन कुछ इस प्रकार का होता है। और बताया जा रहा है जो बेलन और शंकु हैं इन दोनों के आधार क्या हैं, आपस में समान हैं। तो जब आधार समान है तो इनके व्यास भी समान होंगे और व्यास समान है तो इनके त्रिज्या भी समान होंगे। मतलब जो बेलन है और शंकु है दोनों की आधार के आधार समान होने के कारण हमारी क्या हो जाएगी, त्रिज्याएँ भी आपस में समान हो जाएंगी। अब कह रहा है कि बेलन की जो ऊंचाई है वो दो मीटर है। क्या है, बेलन की ऊंचाई दो मीटर है, परंतु बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर दिया गया है। आपको पता है, क्वेश्चन भी बताया गया है कि बेलन का और शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है, आपस में बराबर है। अब बेलन है तो बेलन के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच होता है। और जो आपका शंकु होता है, शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का जो फार्मूला होता है वो पाई आर एल होता है। क्या होता है, पाई आर एल। तो यहाँ से दोनों क्या है, क्वेश्चन में ही दिया गया था कि दोनों में जो बेलन के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आपस में समान है। तो देखिए जो बेलन का होता है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल वो क्या होता है, टू पाई आर एच होता है। मतलब यहाँ पे क्या होती है, हाइट होती है। और जो शंकु होता है, शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल में क्या होता है, पाई आर एल होता है। यल आपका यहाँ पे क्या होता है, तिर्यक ऊंचाई होती है। और हमें यल ही ज्ञात करना है। शंकु की वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल से हम क्या करेंगे, यल को रोक लेंगे, तिर्यक ऊंचाई यल होता है, ठीक है। तो यहाँ से जब हम यल को रोक लेंगे तो हमारे पास क्या बच जाएगा, टू पाई आर एच हो जाएगा, टू पाई आर एच और अपान में पाई आर हो जाएगा। देखिए दोनों की त्रिज्याएं क्या थी, आपस में समान थी, तो इसलिए हमने यहाँ पे भी आर रखा, यहाँ पर भी आर रखा। अगर यहाँ पे शंकु एवं बेलन की त्रिज्याएं अलग अलग दी होती तो हम आर की वैल्यू रख देते जो भी दी होती। तो यहाँ से देखिए पाई आर से पाई आर कट जाएगा, यल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू एच हो जाएगा। क्या हो जाएगा, L is equal to two H. अब एच की वैल्यू हाइट जो है आपको दी ही गई थी, बेलन की हाइट क्या दी गई थी, बेलन की ऊंचाई दी गई थी दो सेंट दो मीटर। तो यहाँ से जो हाइट हमें मिल गई हम यहाँ पे रख देते हैं, तो हमारा क्या हो जाएगा, L is equal to two into two is equal to क्या हो जाएगा, फोर मीटर। मतलब जो हमारा तिर्यक ऊंचाई आएगा बेलन का, शंकु का, शंकु में क्या होता है, तिर्यक ऊंचाई ही होता है, क्योंकि यहाँ पे हाइट देखिए ये जो हाइट है क्या है आपकी, ये तिरछी ऊंचाई है, तो यही आपकी है। अब यहाँ पे ये जो आपकी ऊंचाई है यही हमें ज्ञात करनी थी, और जो हमें क्या मिल चुकी है, चार मीटर मिल चुकी है। चार मीटर हमारा एकदम से राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। देखिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, आपको समझ में भी आ गया होगा। तो इसका बी वाला ऑप्शन आपका एकदम से करेक्ट हो जाएगा, चार मीटर, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए शंकु दिया गया था, बेलन दिया गया था। अब कह रहा था, क्या कह रहा था कि शंकु और बेलन के जो आधारीय वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल हैं वो क्या है, समान है। मतलब आधार भी समान है, वक्र पृष्ठ भी समान है। तो आधार समान होने से हमारा क्या हो गया, त्रिज्या समान हो गया, क्योंकि ये बेलन है मान लिए इसका आधार और, और जो ये आपका शंकु है, शंकु का दोनों का आधार जब बराबर है तो हमारी त्रिज्या मिल गई, त्रिज्या आपस में बराबर हो गई। अब वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल समान है तो हमने वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल के लिए क्या कर दिया, टू पाई आर एच हो गया आपका बेलन का, और बराबर में किसके बराबर हो जाएगा, पाई आर एल हो जाएगा आपका किसके, शंकु के, तीर दोनों बराबर हो गए। अब यहाँ पे वैल्यू रख करके हम क्या करते हैं, इसका सॉल्व कर लेते हैं। अब आपको एकदम से क्लियरली समझ में आ गया होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ जाते हैं और आज का अगला प्रश्न देखते हैं। देखिएगा जो आपका अगला प्रश्न है आपके सामने है कि किसी पिरामिड को, पिरामिड की तीन आसन्न कोरें क्या हैं, परस्पर लंब हैं। किसी पिरामिड की तीन आसन्न कोरें परस्पर लंब हैं, उनकी लंबाइयाँ तीन, चार और पाँच सेंटीमीटर हैं, उनके आयतन हमें ज्ञात करना है। देखिए क्या दिया गया है, उनकी लंबाइयाँ जो है तीन, चार और तीन, चार और पाँच सेंटीमीटर हैं, उनके आयतन क्या होंगे हमें ज्ञात करना है। अब देखिए पिरामिड दिया गया है और तीन आसन्न कोरे क्या है, परस्पर लंब है। अब उनकी लंबाई भी दी गई है, हमें आयतन ज्ञात करना है। देखिए कैसे ज्ञात होगा। यहाँ पे सबसे पहले तो आप फिगर देखिए, ये आपका हो गया एक जो है यहाँ पे पिरामिड। पिरामिड क्या होता है आपको पता होगा, जो पिरामिड होता है एक बिंदु होता है और क्या होता है यहाँ से आपका मिला होगा। मतलब कि ये आप जब देखेंगे पिरामिड, आप इसे चतुर्भुज चाहे ले लें, ये आपका चाहे त्रिभुज में हो जाएगा, जैसे भी आप चाहें उस टाइप में ले सकते हैं। पिरामिड का मतलब बस ये हुआ, जो ये पॉइंट है आपका ये उभरा हुआ है, ये ऊपर की ओर है, ये जो फिगर आपका बना हुआ है ये थ्री डी में बना हुआ है। अगर आप देखेंगे कोई मंदिर अगर बनी हुई है कुछ इस प्रकार से, ठीक है, आ, कुछ इस प्रकार से आपकी मंदिर बनी हुई है और इसका जो आधार है आपका कुछ इस प्रकार से बना हुआ है। तो ये आप देखेंगे तो ये जो बिंदु होगा ये ऊपर उठा होगा, निकला होगा, ठीक है। जो यहाँ पे ये बिंदु आपका है निकला हुआ है, इसी को हमने क्या कर दिया है, यहाँ से ऊपर से देखा है। जब इसे हमने ऊपर से देखा है तो हमारा कुछ इस प्रकार से दिखेगा। यही हमारा क्या है थ्री डी में दिखा दिख रहा है। अगर आप देखने का प्रयास करेंगे अच्छे से तो आपको अवश्य यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि ये थ्री डी में क्या बना हुआ है, आपका एक पिरामिड बना हुआ है। अब पिरामिड में बताया गया था कि पिरामिड में आपको कुछ चीज़ें दी गई हैं, लंबाइयाँ दी गई थी तीन, चार और पाँच जो सेंटीमीटर थी वो लंबाइयाँ आपकी दी गई थी।
ठीक है, इतनी चीज़ें आपको दी गई थी। और जो कह रहा था कि उनकी तीन जो आसन्न कोरे हैं वो क्या हैं, परस्पर लंब है। मतलब क्या हुआ, ये देखिए ये जो तीन कोरे हैं इनकी, और जो आपस में क्या है आपकी परस्पर लंब है, तो 90 डिग्री का सब कोण बनाएंगी। क्या 90 90 डिग्री का, ये इससे बनाएगा, ये इससे बनाएगा, ये इससे, मतलब तीनों क्या है 90 90 डिग्री के कोण पे जो है परस्पर लंब है। ठीक है, अब कह रहा है आपका ये प्रश्न क्या कह रहा था कि उनकी लंबाइयाँ जो कि दी गई थी, तीनों कोरों की लंबाइयाँ यहाँ पे देखिए तीन चार पाँच दी गई हैं। अब इनका हमें आयतन ज्ञात करना है। तो आपको पता होगा जो आपका पिरामिड का आयतन होता है वो क्या होता है, एक बटे तीन आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई होता है। एक बटे तीन आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई। अब आधार का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो आधार का क्षेत्रफल आपको पता है, यहाँ पे देखिए ये ये जो है आपका आधार है, अब इसी का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो होता है, और आपकी जो ये दूरी, दोनों दूरी दी गई है इसका आपस में गुणा हो जाएगा। ठीक है, तो एक बटे तीन आपका बाहर हो गया, और ये आधार की जो क्षेत्रफल है ऐसे अलग कर लिया गया, मतलब आधार का क्षेत्रफल और गुणे में ऊंचाई आपका अलग होगा। ऊंचाई आपका क्या दिया है, यहाँ पे देखेंगे जो ये हाइट है आपकी यही दी गई है पाँच, क्या है पाँच दी गई है। तो आपका यहाँ से जब वैल्यू रखेंगे पूरा तो आधार के क्षेत्रफल का मतलब क्या हो जाएगा, जो ये आपका आधार दिया है इसमें दो भुजाएं दी गई हैं तीन और चार, तो यहाँ से एक बटे दो गुणे तीन और गुणे में चार हो जाएगा, मतलब जो दो तीन छः आ जाएगा आपका, और एक बटे तीन गुणे पाँच आ जाएगा। मतलब जो टोटल आप निकालेंगे तो यहाँ से दो से दो हो जाएगा, यहाँ से तीन से तीन कट जाएगा, और दो पंचे क्या हो जाएगा दस। वी आपका क्या आ जाएगा दस सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। जो आपका आयतन आ जाएगा वो क्या आ जाएगा दस सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि सारी वैल्यू सेंटीमीटर में दी गई थी तो इसलिए हमारा ये भी वैल्यू सेंटीमीटर में हो गया। तो देखिए यहाँ पे आपका ऑप्शन आ रहा है ए वाला, तो ए ऑप्शन एकदम से करेक्ट हो जाएगा, दस सेंटीमीटर क्यूब, यही हमारा एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। देखिए आसान सा क्वेश्चन था, इसमें कुछ नहीं था, बस एक फिगर दिया गया था पिरामिड का। जो पिरामिड में आपको फिगर दिया गया था हमें इसका आयतन ज्ञात करना था, और आयतन आसानी से ज्ञात कर सकते हैं क्योंकि हमें फूप जो है फार्मूला पहले से ही पता है, एक बटे तीन आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई होता है, तो हमारा फार्मूले पे रख के वैल्यू सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और, अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए यदि एक लंब वृत्तीय शंकु के आधार की त्रिज्या और ऊंचाई 20 प्रतिशत बढ़ा दी जाए, देखिए आधार की त्रिज्या बढ़ाई जा रही है और शंकु का जो लंब वृत्तीय शंकु का ऊंचाई है, हाइट है, वो भी आपका यहाँ पे 20 प्रतिशत तक इसमें वृद्धि की जा रही है। अब कह रहा है कि शंकु के आयतन में प्रतिशत वृद्धि कितनी हो जाएगी, क्या हो जाएगी प्रतिशत वृद्धि आपको ज्ञात करना है, कितनी हो जाएगी, कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी, ये हमें ज्ञात करना है। तो देखिएगा सबसे पहले तो आपको पता है कि जो शंकु है तो शंकु का आपको क्या निकालना है, आपको सबसे पहले इसका निकालना होगा आपको आयतन, और शंकु के आयतन का फार्मूला आपको पता होगा। तो शंकु का जो आयतन होता है क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है। यहाँ पे त्रिज्या को हमने मान लिया है आर है और ऊंचाई को एच मान लिया है, तो यहाँ से जो आपका आयतन निकलेगा शंकु का, लंबवृत्तीय शंकु था तो उसका शंकु का आयतन क्या हो जाएगा एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच।
अब कह रहा है कि त्रिज्या में और ऊंचाई में आपकी वृद्धि हो रही है बीस बीस प्रतिशत की। तो जब त्रिज्या आर है और आर में हम आर का बीस प्रतिशत निकालेंगे, मतलब आर गुणे आर बटे बीस बटे सौ, यहाँ पे बीस पंचे सौ हो जाएगा, पाँच से करेंगे तो पाँच और एक छः बटे पाँच आर हो जाएगा यहाँ पे। और एच जो है, एच भी आपका छः बटे पाँच एच हो जाएगा, ठीक है। मतलब क्या है कि जो आर आपका आएगा और एच आएगा बीस प्रतिशत की इसमें क्या हो जाएगी, प्लस हो जाएगा, मतलब बीस प्रतिशत इसका जुड़ जाएगा। तो टोटल टोटल क्या आएगा, जो आर पहले था तो वो आपका छः बटे पाँच आर हो जाएगा और जो एच पहले था वो आपकी वृद्धि के बाद छः बटे पाँच एच हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आ रही होगी। देखिए त्रिज्या और ऊंचाई आपको दी गई है यहाँ पे, ठीक है। त्रिज्या और ऊंचाई में क्या दी गई है, बीस प्रतिशत की वृद्धि की जा रही है। तब आपकी त्रिज्या क्या हो जा रही है, वृद्धि के बाद, वृद्धि के पहले तो आपकी आर और एच ही रहेगी जो कि यहाँ पे फार्मूले में दिया गया है, लेकिन जब 20 प्रतिशत की वृद्धि कर दी जा रही है तो आपका आर जो पहले आर था वो अब हो जाएगा नया आर आपका 20 प्रतिशत वृद्धि के बाद छः बटे पाँच हो जाएगा। जो पहले एच था वो अब एच आपका आ जाएगा छः बटे पाँच एच। अब इसका आपको पता होगा, प्रतिशत निकालना तो पता ही होगा, जैसे कोई आर दिया है, आर का अगर हम बीस प्रतिशत निकालना चाहें तो हमारा क्या हो जाएगा, आर का बीस प्रतिशत मतलब बीस बटे सौ कर दिया जाएगा तो ये पाँच हो जाएगा, मतलब आर का बीस प्रतिशत आर बटे पाँच हो जाएगा। तो आर बटे पाँच में जब हम आर जोड़ेंगे तभी हमारा जो त्रिज्या है, नया त्रिज्या है वो निकलेगा। तो इस प्रकार से हमने क्या निकाल लिया, त्रिज्या नया और ऊंचाई नया निकाल लिया। अब देखिए हम क्या करेंगे, इसके आयतन में जहाँ पे आर और एच की वैल्यू दी गई है, हम नए आर की वैल्यू और नए एच की वैल्यू वहाँ पे रख देंगे। तो आपका आयतन क्या हो जाएगा, आयतन एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो आर स्क्वायर मतलब क्या हो गया, छः बटे पाँच आर का होल स्क्वायर हो गया। एच के यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, छः बटे पाँच एच लिख देंगे। ये जो आपकी वैल्यू है ये छः बटे पाँच आर आपके आर के यहाँ पे हो गया और छः बटे पाँच एच आपके एच के यहाँ पे हो गया। तो देखिए एक बटे तीन हो गया पाई, अब ये आर है तो आर स्क्वायर हो जाएगा, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर, ये एच है तो हमने एच इसे इधर ले आया, ठीक है, इधर ले आए हम। अब देखिए छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस और बटे में पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा। फिर एक बार छः है और एक बार नीचे पाँच है, मतलब आपका क्या हो गया, छः गुणे छः गुणे छः और नीचे में आपका हो जाएगा पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, ठीक है। अब छः गुणे छः गुणे छः आपका दो सौ सोलह हो जाएगा, पचास पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस हो जाएगा। और जो हमारा पहले हमने निकाला था we one, हमने माना था क्या, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच निकाला था, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच निकाला था। तो हमारा एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच निकल के आ चुका है, पहले बाहर आ गया, तो हम इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, we one लिख सकते हैं। मतलब हमारा जो टोटल आएगा वो क्या आ जाएगा, नया वाला आयतन जो आएगा वो आ जाएगा दो सौ सोलह बटे एक सौ पच्चीस we one, ठीक है। अब हमें आयतन में वृद्धि निकालना है, वो भी प्रतिशत में निकालना है। तो देखिए हम सबसे पहले आयतन में वृद्धि निकाल लेते हैं। देखिए जो हमारा अभी बढ़ा हुआ आयतन है मतलब 216 we one बटे एक सौ पच्चीस, उसमें से हम पहले वाला आयतन क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, तो माइनस we one कर देंगे। तो जो टोटल आपको आएगा मिलेगा यहाँ पे दो सौ सोलह माइनस एक सौ पच्चीस बटे एक सौ पच्चीस बराबर इक्यानबे we one बटे दो एक सौ पच्चीस हो जाएगा आयतन में वृद्धि। मतलब जो नया आयतन हमें मिला है उसमें से हमने जो पुराना आयतन we one निकाला था उसी को हम घटा रहे हैं, तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा ninety one V one upon one twenty five. अब देखिए हमें जब ये मिल चुका है तो हमें निकालना क्या है, आयतन में प्रतिशत वृद्धि निकालना है। तो प्रतिशत वृद्धि मतलब क्या हुआ, इतना जो है इसका हम सौ से गुणा करके जो भी प्रतिशत वृद्धि हमारा जो जितना हमने पहला हमारा आयतन था उससे भाग दे देंगे। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, ninety one V one upon one twenty five into में हंड्रेड अपान we one. इस, इसे हमने क्यों क्या लिखा है, हंड्रेड अपान we one क्यों लिखा, क्योंकि हमें इसे प्रतिशत में वृद्धि हमें ज्ञात करना है इसलिए। तो we one से we one cut जाएगा और फिर आपका जो यहाँ से सॉल्व होगा वो सॉल्व होने के बाद आपका आ जाएगा seventy two point eight percent. लेकिन सेवेंटी टू पॉइंट एट वहाँ पे नहीं दिया है, इसलिए हमने यहाँ पे क्या कर देंगे, सेवेंटी थ्री प्रतिशत में लिख देंगे किसमें, लगभग में, मतलब लगभग में हमारा सेवेंटी थ्री प्रतिशत आ रहा है और यही हमारा एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए आसान सी क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है, बस आपको स्टेप बाय स्टेप चलते जाना है, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर सी है, एकदम से करेक्ट हो जाएगा। और ये क्वेश्चन जो आपका है Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2005 में भी पूछा जा चुका है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट भी है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और, अगला प्रश्न देख लिया जाए। देखिए एच ऊंचाई वाले बेलन के वक्र पृष्ठ तथा समान वृत्ताकार आधार क्षेत्रफल के शंकु जिसकी तिर्यक ऊंचाई एच बाई टू है, उसके वक्र पृष्ठ का अनुपात हमें ज्ञात करना है। उसके वक्र पृष्ठ का अनुपात क्या होगा ये हमें फाइंड करना है। तो देखिए ये क्वेश्चन आपका कैसे लगेगा, ध्यान दीजिएगा। इसमें देखिए ये भी क्वेश्चन आपका क्या है, Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2007 में पूछा जा चुका है, तो इसलिए आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है। तो देखिएगा क्वेश्चन हमारा क्या था, जो हमारा बेलन था वो वक्रपृष्ठ और उसका आयता जो समान वृत्ताकार आधार के क्षेत्रफल थे, शंकु था। शंकु और बेलन दो चीज़ थे। तो देखिए सबसे पहले हम बेलन का वक्रपृष्ठ निकालते हैं। तो बेलन का वक्रपृष्ठ आपको पता है टू पाई आर एच होता है, और जो शंकु का वक्रपृष्ठ होता है वो क्या होता है, पाई आर एल होता है। एल यहाँ पे क्या होती है, आपकी तिरछी ऊंचाई होती है। लेकिन क्वेश्चन में बताया गया था कि जो शंकु की तिर्यक ऊंचाई एल है वो क्या है, एच बाई टू है। तो इसलिए हमने क्या किया, यहाँ पे एल की यहाँ पे एच बाई टू कर दिया। मतलब जो वक्रपृष्ठ बेलन का था वो हमारा क्या था, टू पाई आर एच ही था, लेकिन जो शंकु का वक्रपृष्ठ था वो हमारा क्या हो जाएगा, two pi R sorry pi R H by two हो जाएगा। एच बाई टू किसकी जगह पे हम रखे हैं, एल की यहाँ पे, क्योंकि शंकु की तिर्यक ऊंचाई आपको क्वेश्चन में ही दिया गया है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई एल बराबर एच बाई टू। तो इसलिए आपका यहाँ पे जो शंकु का वक्रपृष्ठ हो जाएगा pi R pi R H by two हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए हमें इसका अनुपात निकालना है, वक्रपृष्ठ का अनुपात निकालना है। तो देखिए बेलन का वक्रपृष्ठ ये आ गया, शंकु का वक्रपृष्ठ ये आ गया। तो हम क्या करते हैं, इन दोनों का अनुपात निकालते हैं। देखिए टू पाई आर एच हो जाएगा और अपॉन में आपका क्या हो जाएगा, पाई आर एच और अपॉन टू हो जाएगा। तो ये हो गया। अब ये देखिए आपका टू जो है ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, फोर पाई, मतलब आप फिर टू से टू मतलब कैंसिल नहीं होगा, यहाँ पे गुणा हो जाएगा, क्योंकि देखिए टू पाई आर एच हो जाएगा और इंटू में टू ऊपर चला जाएगा और नीचे में आपका पाई आर एच केवल बचेगा। तो पाई आर एच से पाई आर एच कट जाएगा, तो टोटल आपको आएगा चार बटे एक, और इसलिए अनुपात आपका क्या हो जाएगा, चार अनुपात एक आपका अनुपात हो जाएगा। तो देखिए ये आपका जो आंसर आ गया क्वेश्चन का चार अनुपात एक आ जाएगा। देखिए ऑप्शन कहाँ पे दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है चार अनुपात एक, तो इसलिए आपका जो चार अनुपात एक है एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में कुछ नहीं था, आपको दो चीज़ें दी गई थी, बेलन का वक्रपृष्ठ, तो बेलन का वक्रपृष्ठ अगर हम आ, मान लेते हैं बी वन, तो वक्रपृष्ठ अगर हम बी वन मान लेते हैं तो ये आपका क्या होता है, बेलन का हो जाता है टू पाई आर एच हो जाता है और जो आपका शंकु का वक्र पृष्ठ होता है वो क्या हो जाता है, पाई आर एल हो जाता है। शंकु का वक्र पृष्ठ अगर हम बी टू मान लें तो पाई आर एल हो जाता है, लेकिन यहाँ पे यल की जगह पे क्या दिया गया है, एच बाई टू दिया गया है, तो pi R H by two हो जाएगा। मतलब जो बी वन और बी टू है तो B two upon B one हमें निकालना है या फिर B one upon B two हमें निकालना है, तो B one upon B two निकालेंगे तो हमारा सी बाई जो है सी वाला ऑप्शन आ जाएगा फोर अनुपाते वन, मतलब चार बटे एक आंसर आपका आ जाएगा। यही आपका एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको क्वेश्चन ये भी समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिएगा अगला प्रश्न, एक शंक्वाकार पर्वत की तिर्यक ऊंचाई, शंक्वाकार है मतलब शंकु है तो तिर्यक ऊंचाई यल हो जाएगा। यल बराबर क्या दिया गया है, ढाई किलोमीटर। उसके आधार का क्षेत्रफल दिया गया है, आधार का क्षेत्रफल 1.54 किलोमीटर स्क्वायर दिया गया है। पर्वत की हमें ऊंचाई ज्ञात करनी है, हाइट ज्ञात करनी है और Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2007 में भी प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन रहा है आपका। तो देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले शंकु है तो शंकु का हम क्या करते हैं, आधार का क्षेत्रफल दिया गया है, शंकु के आधार का क्षेत्रफल दिया गया है तो शंकु आकार का है तो इसलिए हमारा जो क्षेत्रफल होगा आधार का क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। तो पाई आर स्क्वायर की वैल्यू क्या दी गई है, one one point five four, ठीक है। यहाँ पे हमारा आधार का क्षेत्रफल था, ठीक है, और आधार हमारा कैसा था, शंकु आकार का पर्वत था, तो इसलिए हमारा जो आधार आएगा वो क्या आ जाएगा, क्षेत्रफल आ जाएगा पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ से आर स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, one point five four, one point five four और अपान में पाई, पाई की वैल्यू हम क्या आप जो पाई, पाई की आपकी पॉइंट वैल्यू होती है वो हम रखने रखेंगे तो हमारा जो आर स्क्वायर आएगा वो क्या आ जाएगा, दशमलव जीरो दशमलव उनचास आ जाएगा। और जीरो दशमलव उनचास का आप जब इस रूट मतलब वर्गमूल निकालेंगे तो ये आपका आर का मतलब आर स्क्वायर से आर हो जाएगा। तो आर बराबर आपको जो मिलेगा वो मिलेगा दशमलव सात, मतलब जीरो दशमलव सात किलोमीटर आपका त्रिज्या आ जाएगा। हमें ज्ञात क्या करना है, हाइट ज्ञात करना है। अब शंक्वाकार पर्वत है तो हमें हाइट ज्ञात करने के लिए शंकु की ऊंचाई, हमें ऊंचाई का फार्मूला लगा देते हैं। तो शंकु के जो ऊंचाई का फार्मूला होता है वो आपको पता होना चाहिए। तो शंकु का ऊंचाई हाइट आपका क्या हो जाएगा, हो जाएगा आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो आपका हाइट हो जाएगा इसका एक फार्मूला होता है। देखिए आपका फार्मूला क्या होता है, एल स्क्वायर बराबर होता है आर स्क्वायर और प्लस में एच स्क्वायर होता है। हमें यल की वैल्यू दी गई है, आर की वैल्यू मिल गई है, हमें एच निकालना है। तो हम एच को क्या करते हैं, इधर रोके रहते हैं, तो एच स्क्वायर बराबर हो जाएगा L square minus R square. तो इसलिए एच बराबर आपका हो जाएगा अंडर रूट में L square minus R square. तो यहाँ पे एल की वैल्यू आपको पहले ही क्वेश्चन में दी गई थी, ढाई थी, तो दो दशमलव पाँच का होल स्क्वायर हो गया, माइनस में आर की वैल्यू अभी यहाँ पे निकाल लिया तो माइनस में दशमलव सात का होल स्क्वायर। तो अब आप इसे जब सॉल्व करेंगे तो दशमलव दो दशमलव पाँच का आपका स्क्वायर हो जाएगा छः दशमलव दो पाँच और ज़ीरो दशमलव सात का स्क्वायर आपका हो जाएगा ज़ीरो दशमलव चार नौ। और जब इसे आप माइनस करेंगे तो दशमलव में पाँच दशमलव सात छः आपका आ जाएगा और टोटल तो आपकी वैल्यू निकल के आएगी, हाइट निकल के आएगी टू पॉइंट फोर, दो दशमलव चार किलोमीटर आ जाएगा। यही आपका एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा दो दशमलव चार किलोमीटर। तो आधार का क्षेत्रफल पहले हमने निकाल लिया, फिर आधार के क्षेत्रफल निकाल के हमने क्या किया, आर की त्रिज्या निकाल, त्रिज्या की वैल्यू निकाल ली। जब त्रिज्या हमें मिल गया तो हम फार्मूले पर रख के क्वेश्चन सॉल्व कर लिए और हमारा आंसर दो दशमलव चार किलोमीटर आ जाएगा। देखिए आसान आसान सी क्वेश्चन है, क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, मैं बार बार यही कह रहा हूँ आपसे, बस आपको थोड़ा सा समझने का प्रयास करना है क्वेश्चन क्या कह रहा है, हमें क्या ज्ञात करना है, क्या क्या चीज़ें दी गई हैं। दो दो दशमलव चार सेंटी दो दशमलव चार किलोमीटर हमारा राइट आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। तो आज का ये आखिरी क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क होमवर्क के लिए है, आप लोग होमवर्क करिएगा, इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। तो देखते हैं इतना जो है चार लेक्चर हम दे चुके हैं, कितने बच्चे हमें इस क्वेश्चन का जवाब देते हैं सही सही हमारे कमेंट बॉक्स में। तो इतना जो है आपको चार लेक्चर दिया गया, क्वेश्चन आपने किए होंगे, सारे समझे होंगे, तो आपको अब इतना क्वेश्चन ये वाला करने में तो आसानी हो ही क्योंकि देखिए शंकु का वक्र पृष्ठ हमें ज्ञात करना है और शंकु के वक्र पृष्ठ का आपको फार्मूला पता है क्या होता है, पाई आर एल होता है। और शंकु का वक्र पृष्ठ आपको ज्ञात करना है, इसमें जो भी चीज़ें दी गई हैं आपको अपने हिसाब से समझना है, क्वेश्चन को सॉल्व करके हमें आंसर कमेंट बॉक्स में अवश्य से अवश्य बताना है। तो फिर हम कल स्टार्ट करते हैं नया चैप्टर, एक नए चैप्टर के साथ में हम कल से शुरुआत करेंगे। तो आप लोग क्लास को रेगुलर बनाइए रखिएगा और डेली जो है आप लोग देखिए देख लीजिएगा हमारी वीडियोज़। आपको रिकॉर्डेड वीडियोज़ मिल जाती हैं, लगभग 20-25 मिनट की वीडियो रहती है, तो आपको 20 से 25 मिनट निकाल करके ये वीडियोज़ ज़रूर देखनी है। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। ऐसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ऐसे ही सपोर्ट दिखाते रहिए। धन्यवाद।